नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि khortha subject के जो सिलेबस में चेंज हुआ है उसके बारे में बात करेंगे और इसमें किस भाग से आपको कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे हैं उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। यानी जो 100 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका khortha subject में, इसमें किस पार्ट से यानी गद्य सेक्शन से कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपका कविता सेक्शन से कितने रहेगा, साहित्य की अन्य विधाएं और इसमें ग्रामर यानी व्याकरण को भी ऐड किया गया है दोस्तों, तो इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं वो आ, मतलब नोटिफिकेशन जो है। देखिए दोस्तों, ये है आपका व्याकरण, इस सेगमेंट को ऐड किया गया है, यानी खोरठा का जो नया सिलेबस होगा इसमें व्याकरण को ऐड कर दिया गया है, ठीक है। और व्याकरण में आपको क्या क्या पढ़ना है ये भी इसमें दिया हुआ है कि देखिए खोरठा में आपको पढ़ना है संज्ञा, ठीक है, संज्ञा पढ़ना है, सर्वनाम पढ़ना है, लिंग पढ़ना है, वाचन, काल पढ़ना है, कारक, समास, उपसर्ग प्रत्यय और अपाठित गद्यांश के प्रश्न, ठीक है। तो ये है आपका व्याकरण सेक्शन जो इसमें पूछा जाएगा, ठीक है। पांचवा नंबर जो है दोस्तों लोक साहित्य, ठीक है। तो लोक साहित्य में हमें पढ़ना क्या है, मुहावरे और पहेलियां, ठीक है। ये व्याकरण का ही सेगमेंट है दोस्तों, तो ये सब पूछा जाएगा। और इसमें अंक देख सकते हैं, अंक विभाजन यानी 100 नंबर जो आपको पूछा जाएगा खोरठा में, इसमें किस भाग से कितने नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। देखिए गद्य साहित्य के भाग यानी जो कहानी संग्रह है इसमें 35 अंक के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है, 35 अंक, 35 मार्क्स। वहीं पे कविता सेक्शंस की बात करें यानी पद्य साहित्य में तो आपको 30 अंक के प्रश्न पूछा जाएगा। साहित्य की अन्य विधाएं में बात करें तो 10 अंक, सिर्फ सिर्फ 10 अंक पूछे जाएंगे। व्याकरण से बात करें तो व्याकरण में सिर्फ 15 नंबर का वेटेज दिया गया है ग्रामर सेक्शन। अपाठित गद्यांश में 4 नंबर और लोक साहित्य से आपको 6 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, यानी टोटल सौ हंड्रेड नंबर के, के क्वेश्चंस रहेगा, 100 क्वेश्चंस, और इसमें इस प्रत्येक भाग से इतने नंबर के ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब हम लोग ये बताएंगे दोस्तों कि गद्य साहित्य में जो आपको किताब रखा गया है उसमें कि, किस किताब के कौन कौन से कहानी को पढ़ना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, ये है गद्य साहित्य, ठीक है। यानी गद्य साहित्य में जो भी किताब था उसमें से पढ़ना क्या है, पहला है छाइहर पढ़ना है आपको, ठीक है, सोंध माटी भी पढ़ना है, खोरठा निबंध पढ़ना है और अजगर जो कि नाटक है, ठीक है। इसमें छाइहर में बात करें तो देखिए इनके लेखक है चितरंजन महतो जी, और इसमें आपको सिर्फ 3 ही कहानी पढ़ना है, केवल कहानी संख्या 3 जो है पहला नंबर होगा छाइहर, बोनेक लोर पढ़िएगा और हामे कैसे जियब, ये 3 ही कहानी अब छाइहर में पढ़ना है दोस्तों, याद रखिएगा। सोन माटी जो कि लेखक है इनके हैं विनोद कुमार जी, और इसमें आपको भी, इसमें भी मात्र तीन ही कहानी पढ़ना है, दस में से सिर्फ तीन कहानी। इसमें से पहला जो है उबार पढ़ना है आपको, दूसरा जो है वो है ओ दीदा और तीसरा है खूब। तो ये तीन ही कहानी पढ़ना है सोंध माटी में, दस कहानी आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। खोरठा निबंध में बात करें तो जिनके लेखक है बी एन ओहदार जी और इसमें भी आपको तीन ही कहानी निबंध पढ़ना है, ठीक है। सोबटाई चले है, दूसरा है हामिन के संस्कृति और तकर पर संकट और तीसरा जो है हामे खड़ा हो, ठीक है। इसमें भी तीन ही पढ़ना है, याद रख लीजिएगा, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और नाटक जो है दोस्तों उसमें सिर्फ अजगर नाटक पढ़ना है, जो कि लेखक है इनके विश्वनाथ दसौंधी राज, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे पद साहित्य यानी कविता सेक्शंस में कौन कौन सा किताब पढ़ना है और उसमें से कौन कौन कविता पढ़ना है, ठीक है। तो पहला है दामोदर कोरांव, ठीक है। इसमें बात करें जिनके लेखक है कौन, शिवनाथ प्रमाणिक, ठीक है। इसमें आपको दो ही कविता पढ़ना है, पहला है मेला और दूसरा जो है वो है सारची कमल, ठीक है, दो कविता। दूसरा जो है दोस्तों आंखी गीत कविता संग्रह, देख सकते हैं इनके भी लेखक है श्रीनिवास पानूरी, ठीक है। इसमें पांच कविता दिया गया है, जिस, जिसमें देख सकते हैं नंबर वन दिया है, नंबर दसवां कविता, नंबर बाईसवां, नंबर तैतीसवां और नंबर इक्यावन, ठीक है। इसको आप देख लीजिएगा, किताब में आपको मिल जाएगा, याद रखिएगा। One, ten, twenty two, thirty three and fifty one, ये कविता ही पढ़ना है, यानी पांच, कुल मिलाकर सिर्फ पांच कविता पढ़ना है आंखी गीत में। और जो तीसरा है खोरठा काठेक पैदे खड़ी, ए के झा इनके लेखक है, ठीक है। इसमें तीन कविता को शामिल किया गया है, मतलब ये तीन ही कविता पढ़ना है, ठीक है। पहला है आपका चनफस मानुस, दूसरा है स्वागत और तीसरा है लौतन जुगुत भामत, ठीक है। तो ये तीन ही इसमें कविता आपको पढ़ना है, आप चाहें तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और तीसरा जो है दोस्तों, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, साहित्य की अन्य विधाएं, जिसमें आपको क्या क्या पढ़ना है, जीवनी, संस्मरण और यात्रा वृत्तांत। इसमें भी अब सिलेबस में लिमिट कर दिया गया है, यानी आपको उतना पढ़ना नहीं है, ठीक है। जीवनी में दे दिया है कौन सा जीवनी पढ़ना है, जिससे आपको प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। जीवनी में देख सकते हैं शेख भिखारी, ठीक है, इसके लेखक कौन है, पारसनाथ महतो, ठीक है। इसका नाम है आपका बड़का बुजुर्ग बिरसा, लेखक ए के झा, ठीक है। यानी दो ही इसमें है, जीवनी दो ही पढ़ना है आपको, क्या क्या, एक शेख भिखारी का पढ़ना है और दूसरा है क्या है, बड़का बुजुर्ग बिरसा, ठीक है, लेखक ए के झा। ये दो है, आप इसमें किताब या देख लीजिएगा, मिल जाएगा साहित्य के अन्य विधाएं में। तो ये दो ही चीज आपको पढ़ना है जीवनी में। संस्मरण में भी दो ही चीज को शामिल किया गया है, इसमें देख सकते हैं बरवड्डा आंख बोर, ठीक है, बोरवा अड्डा आंख बोर, ठीक है, लेखक है इनका शांति भगत, यही पढ़ना है। और जो दूसरा है वो है उड़ गेलै फुलवा रह गेलै बांस, ठीक है, ये है लेखक इनके है गोविंद महतो जंगली। और जो तीसरा है यात्रा वृत्तांत, ये दिया है, इसमें पढ़ना क्या है ना, दार्जिलिंग आर गंगटोक यात्रा, जो कि लेखक है इनका डॉक्टर चतुर्भुज साहू।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं निर्धारित पुस्तक में कहा दिया गया खोट गद्य खोरठा गद्य पद्य संग्रह, ठीक है। यहाँ से ये बोकारो ये किताब मिल जाएगा आपको, मार्केट में भी अवेलेबल है, ये आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। इस किताब में इन मतलब ये जो दिया है यानी जीवनी हो, संस्मरण हो और यात्रा वृत्तांत, इन तीनों में इन तीनों लेखक का आपको मिल जाएगा, ठीक है, लेखक लोग का, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा मतलब खोरठा के नए सिलेबस के अनुसार अब आपको यही तैयारी करना है। तो दोस्तों इस प्रकार के और भी लेटेस्ट अपडेट से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।